दोस्तों, अगर आप भी आईफोन यूज़र हैं तो आपके साथ भी ये प्रॉब्लम ज़रूर आया होगा। जब आप चार्ज लगाते हैं तो वहाँ पे चार्ज होते रहता है, ओके। अब जब चार्ज लगाते हो तो चार्ज होते रहता है, लेकिन उसका परसेंटेज तो बढ़ता ही नहीं है, वहीं का वहीं रुका हुआ है। तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हो रहा था, तब जाकर मैंने एक इसके काम किया, उसके बाद फिर से फिर ये प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, ओके। अब जैसे कि यहाँ पे मैं इसको स्विच ऑन करता हूँ charging के लिए, यहाँ देखो यहाँ पे charging यहाँ पे हो रहा है, ओके। अब यहाँ पे दिक्कत ये नहीं कि नहीं हो रहा है, charging हो रहा है लेकिन परसेंटेज नहीं बढ़ रहा है। अब इसके लिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि सबसे पहले आप ना एक बार अपना एडाप्टर को निकाल के दोबारा से उसको प्लग में लगाए उसको, ठीक है ना। अब दोबारा से लगाएंगे और फिर से चाय लगाएंगे, ठीक है। तो एक बार अगर ये ट्राई करेंगे तो शायद हो सकता है, ठीक है। अगर इससे भी नहीं हो रहा है तो इसके बाद आपको क्या करना है, आपको ना थोड़ा सा पेट्रोल लेना है या कुछ भी लेना है, पेट्रोल या फिर पेट्रोल नहीं है तो आप ना ऐसा करो, थोड़ा सा पानी हल्का सा भिगा के कपड़ा या फिर रुई उसको से ना फिर इसको साफ़ करो पूरा, ठीक है ना। इसके अंदर ना थोड़ा सा भी एक भी इसके अंदर अगर नहीं जाएगा ना, थोड़ा सा भी दिक्कत आ जाएगा ना, इसके अंदर कई सारे बारीक बारीक वायर है, ठीक है ना। अब इसके अंदर से अगर थोड़ा सा एक वायर भी नहीं जाएगा तो वहाँ charging शो तो करेगा, लेकिन जो परसेंटेज है वो बढ़ेगा नहीं। इसको प्रॉपर तरीके से तुम साफ़ करना है, पेट्रोल या रुई से कुछ से भी, ठीक है ना। अभी मैं इसको साफ़ किया हूँ तो ये मेरा जो है ना काम करने लगा, इसीलिए मैंने सोचा कि तुरंत वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि किसी को भी फ़ायदा हो जाए तो अच्छी बात है, ओके। तो क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ, तो आपको घबराना नहीं है, आपको तरीके से इसको साफ़ करना है। ना मोबाइल ख़राब है, ना एडाप्टर ख़राब है, ना केबल ख़राब है, कुछ ख़राब नहीं है आपका, बस इसको सफाई करना है। ये ये तो हो गया पिन का, ओके। अब पिन को सफाई करने के बाद क्या करना है, जो फ़ोन है आपका, फ़ोन के अंदर ना किसी पिन इसको ना किसी चीज़ से भी, नुकीली लकड़ी या कुछ से भी इसको ऐसे अंदर से ना, इसके अंदर जो गंदगी होती है, डस्ट होती है, इसको हटा देना है वहाँ से, ठीक है। ऐसे करके निकालना है, ओके। अब इसको साफ़ कर देना है। देखो दोस्तों, इसको ज़्यादा इसके अंदर ना कोई मतलब कि ऐसा नहीं कि पिन विन से साफ़ मत कर देना, लोहे वाली चीज़ से मत करना, क्योंकि उसमें फिर दिक्कत आ सकती है, ठीक है। स्क्रैचेस नहीं ज़्यादा होना चाहिए, इसलिए लकड़ी लकड़ से होना चाहिए, कुछ ऐसा वुडन चीज़ें या प्लास्टिक वाली ऐसी चीज़ें से, तो आपका काम करने लग जाएगा प्रॉपर तरीके से।